अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए न्यूज़ टाइम्स 24 को और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मिल सके वीडियोस और न्यूज़ अपडेट सबसे पहले।
Uttar Pradesh की योगी सरकार पर Akhilesh Yadav किस तरीके से हमलावर रहते हैं, यह किसी से छिपा नहीं है। चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, चाहे जनसभाएँ, Akhilesh Yadav जमकर यूपी के CM Yogi Adityanath पर तंज कसते हैं। यूपी के अंदर गाय की सुरक्षा को लेकर Akhilesh Yadav ने देखिए किस तरीके से Yogi Adityanath पर तंज कसा और पत्रकारों पर भी गंभीर आरोप लगा डाले।
ये जैसे जैसे मौसम खुलेगा वैसे वैसे आप पार्टी में गर्माहट देखते नजर आएगी आपको। मौसम खुलता जा रहा है, मौसम का बदलाव दिखाई दे रहा है और ये छोटा मोटा बदलाव नहीं है, ये बदलाव ऐसा है जो सरकार में लाने वाला बदलाव है। मुझे जानकारी मिली कि सुबह से ही जिस समय आप लोग बस्ती से निकले हैं और आसपास के क्षेत्र से निकले हैं गाड़ियाँ लेकर के, सरकार के लोगों को समझ में नहीं आ रहा था। और ये अच्छा किया आपने टोल पे पहले ही पैसा दे दिया, नहीं तो खुशी में न जाने कौन सी खबर निकल गई होती। और मैं आपसे कहूँगा कि अगर थोड़ी बहुत कमी रह गई हो तो वापस में आप रामप्रसाद चौधरी जी फिर थोड़ा पैसा दे देना, क्योंकि गिनने वाले गिन नहीं पाए कि गाड़ी कितनी आ गई है। इसलिए मैं बधाई देता हूँ, ये शुरुआत है नए साल की। मैंने कई बार कहा अपने साथियों से और आज मैं कहता हूँ इतने अपने पूर्व विधायक और नेता जब शामिल हो रहे हैं पार्टी में, ये नया साल जरूर है, लेकिन हमारा आपका नया साल तब आएगा जब Uttar Pradesh में आपकी और हमारी सरकार होगी। उसी समय नया साल शुरू होगा। मैं अभी रामप्रसाद चौधरी जी को सुन रहा था कि उन्होंने कहा कि किसान को भरोसा था कि आय दोगुनी होगी। इन भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किसानों को भरोसा दिलाया कि किसान भाई आपकी आय दोगुनी हो जाएगी।
किसान ने भरोसा कर लिया, हम आप जैसे लोगों ने बहुत समझाया, लेकिन हमारे गाँव के गरीब किसान ने भरोसा कर लिया और उन्हें सत्ता में पहुँचा दिया। और केवल एक सरकार नहीं बनी, Uttar Pradesh में तो बनी बनी, दिल्ली में दोबारा मौका दे दिया, दिल्ली में दोबारा मौका मिल गया। बताओ हमारे किसान भाइयों, सरकारें उनकी बन गईं, लेकिन गरीब और किसान को क्या मिला? ये सब बर्बाद हो गया। कम से कम सरकार वाले यही काम कर देते जो आप कह रहे हो, इन्हीं से बचा लेते। वैसे हालाँकि मुख्यमंत्री जी से ही उम्मीद नहीं कर सकते, कम से कम जो सरकार बने और जो मुख्यमंत्री बने हैं, सरकार के मुखिया जो हैं, अगर किसान की आय नहीं दोगुनी कर सकते, कोई सड़क नहीं बना सकते, तो कम से कम जो काम आप करते रहे वही काम कर देते। और आज Uttar Pradesh, आज Uttar Pradesh किसके लिए जाना जाता है, सोचिए आप। ये Uttar Pradesh जिसमें सबसे बेहतरीन सड़कें बनी थी, जहाँ पर लैपटॉप मिलने लगा था, जहाँ पर समाजवादी पेंशन बंटने लगी थी, जहाँ पे शुरुआत हो गई थी कि किसान को कैसे मुख्य धारा में लाएँ, उनके घर परिवार में खुशहाली कैसे आए। आज Uttar Pradesh जिन चीजों में नंबर वन है, हमने होर्डिंग लगाई है ऊपर से नीचे तक, आप देख लो, Uttar Pradesh नंबर वन ही नंबर वन दिखाई दे रहा है। तो ये साइबर क्राइम में नंबर वन, महिला अपराध में नंबर वन, बाल अपराध में नंबर वन, खराब शिक्षा व्यवस्था में नंबर वन, खराब मिड डे मील में नंबर वन, फर्जी इनकाउंटर में नंबर वन, बीमार स्वास्थ्य सेवाओं में नंबर वन है। पत्रकार साथियों हट जाओ, होर्डिंग बहुत लंबी है। अरे आप ही तो छिपाए हुए सब कुछ। बेरोजगारी में नंबर वन, बेरोजगारी में नंबर वन, किसानों की आत्महत्या में नंबर वन, युवाओं की आत्महत्या में नंबर वन। और ये नंबर वन इसलिए है क्योंकि हमारे मुख्यमंत्री जानते ही नहीं है नंबर वन कहाँ से आना है, ऊपर से कि नीचे से। और फिर तैयारी है कि नई तैयारी कर दी, नई तैयारी।
और तैयारी सोचो कैसी कर दी कि सब लाइन में लगेंगे अब कागज के लिए। पहले नोट के लिए लगे थे लाइन में और अब कागज के लिए लाइन में लगाने की तैयारी कर दी आपकी, आपकी हमारी सबकी तैयारी कर दी। हम इनसे जानना चाहते हैं, दबी जवान से पूछते हैं और कहते हैं कि समाजवादियों को पता ही नहीं है ये सीएए क्या है, एनआरसी क्या है। हम उन्हीं बुद्धिजीवी भारतीय जनता पार्टी के लोगों से जानना चाहते हैं कि ये बताओ, जहां से शुरू हुई बात, जहां से एनआरसी की बात शुरू हुई आसाम से, बताओ आसाम में आपने क्या किया? आसाम के लोगों को झगड़े में लगा दिया कि नहीं लगा दिया आपने? जब भारतीय जनता पार्टी को पता लग गया कि सूची में हिंदू ज्यादा हैं, मुस्लिम कम हैं, तो बताओ संविधान को बदला कि नहीं बदला? अभी कुछ नया काम नहीं कर पाए हैं और जो काम उन्हें करना चाहिए था, गाय की सेवा, वो भी नहीं कर पा रहे। अब सांड वाली बात हम नहीं कहेंगे। देखो, सांड वाली बात अगर कहना शुरू कर दिया तो कहीं बात और जगह पहुंच जाएगी, इसलिए हम नहीं चाहते कि उन तक पहुंच जाए वो बात। इसलिए जो काम था वो भी नहीं कर पा रहे, तो बताओ मुख्यमंत्री होकर के प्रदेश को कहां ले जा रहे हैं।
इस खबर में बस इतना ही। खबर को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही अधिक खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए न्यूज़ टाइम्स 24 को।